नमस्कार, आप सभी दर्शकों का चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा कि voter list नए तरीके से आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। जी हाँ, voter list आप नए तरीके से कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपको गूगल में जाके सर्च करना होगा voter list डाउनलोड। उसके बाद देखिए एक डायरेक्ट लिंक आ जाएगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की तरफ से एक डायरेक्ट लिंक दिया गया है। उस लिंक पे क्लिक करके आप पूरा voter list को डाउनलोड कर सकते हैं अपने कंप्यूटर में या अपने मोबाइल में। तो पहले जैसा कि मैंने बताया, गूगल में जाके आपको सिर्फ सर्च करना है voter list डाउनलोड। उसके बाद ये लिंक जो स्क्रीन पे आपको दिख रहा है, ये लिंक आ जाएगा। देखिए लिखा हुआ है link to PDF e roll, link to PDF e roll. तो ये लिंक आ गया। अब आपको इस लिंक पे सबसे पहले क्लिक करना है voter list डाउनलोड करने के लिए। चलिए इस लिंक को क्लिक करते हैं। लिंक को मैंने क्लिक किया, अब ये ओपन हो चुका है। अब ओपन होने के बाद बाएं साइड में आप जाएंगे तो देखिए लिखा हुआ है फिर से link to PDF e roll. अब यहाँ पर बहुत सारे स्टेट यानी कि इंडिया के सभी स्टेट्स का नाम दिया हुआ है। आप जिस स्टेट का voter list डाउनलोड करना चाहते हैं, सबसे पहले आपको वो स्टेट सिलेक्ट करना होगा, यानी उस पर क्लिक करना होगा। तो मैं जूम करता हूं ताकि और क्लियर दिखे। देखिए सारे स्टेट्स का नाम दिया हुआ है, जैसे आंध्र प्रदेश है, पंजाब है, अरुणाचल प्रदेश, राजस्थान। तो इसी तरह भारत के सभी राज्यों के नाम यहाँ पर दिए हुए हैं। अब आपको सबसे पहले अपना जो राज्य है जहाँ का आप voter list डाउनलोड करना चाहते हैं उस पर क्लिक करना होगा। तो देखिए मैं यहाँ पर फॉर एग्जांपल आपको वेस्ट बंगाल का voter list डाउनलोड करके दिखाता हूँ। तो मैं वेस्ट बंगाल को क्लिक कर रहा हूँ। तो मैंने वेस्ट बंगाल को क्लिक किया। अब क्लिक करने के बाद फिर से आप एक दूसरे पेज पे आएंगे। अब यहाँ पर आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना है, क्योंकि हर स्टेट में बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट होते हैं, तो डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना है। जैसे कि देखिए यहाँ लिखा हुआ है कूच बिहार एक डिस्ट्रिक्ट है, जलपाईगुड़ी एक डिस्ट्रिक्ट है। इस तरह वेस्ट बंगाल में जितने डिस्ट्रिक्ट है या जिस स्टेट का आप सर्च करेंगे उस स्टेट में जितने भी डिस्ट्रिक्ट है सबका नाम शो करेगा। तो सपोज करिए देखिए यहाँ पर कूच बिहार है, कूच बिहार डिस्ट्रिक्ट जो कि वेस्ट बंगाल में है। मैं वहाँ का voter list डाउनलोड करना चाहता हूँ, तो मुझे कूच बिहार पे क्लिक करना होगा। अब कूच बिहार पे क्लिक करने के बाद आपने स्टेट सिलेक्ट कर लिया, डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट कर लिया। अब आपको अपना जो निर्वाचन क्षेत्र है वो सिलेक्ट करना होगा। जी हाँ, अब आपको अपना जो निर्वाचन क्षेत्र है वो आपको सिलेक्ट करना है, यानी कि कंस्टिट्यूंसी आप, आपको सिलेक्ट करना है। तो देखिए, सबसे पहले एक कंस्टिट्यूंसी का नाम आ रहा है, एक निर्वाचन क्षेत्र का नाम आ रहा है मैकलीगंज। मैं इसे क्लिक करता हूँ, इस निर्वाचन क्षेत्र को। अब इसके बाद पोलिंग स्टेशन का नाम आपको सिलेक्ट करना है। आपका वोट जहां आप देने जाते हैं उस पोलिंग स्टेशन का नाम आपको सिलेक्ट करना है। चलिए, मैं पहला जो नाम है एक पोलिंग स्टेशन का, तो उसे मैं क्लिक करता हूं। क्लिक करने के बाद, माफ़ करिएगा, पोलिंग स्टेशन के दाहिने में देखिए लिखा हुआ है, जितने भी पोलिंग स्टेशन के नाम है उसके दाहिने में लिखा हुआ है ड्राफ्ट रोल, ड्राफ्ट रोल। अब आप इस पर क्लिक करेंगे तो पूरा का पूरा उस निर्वाचन क्षेत्र का voter list डाउनलोड हो जाएगा। देखिए, मैं करके दिखाता हूँ। मैंने ड्राफ्ट रोल पे क्लिक किया। अब यहाँ पर कैप्चा मांग रहा है, अब आपको कैप्चा फिल कर देना है। तो देखिए, अब मैंने कैप्चा फिल कर दिया। अब कैप्चा फिल करने के बाद नीचे वेरीफाई जो ऑप्शन है यानी कि बटन है उसे आपको क्लिक करना है। तो मैंने वेरीफाई पे क्लिक किया। अब वेरीफाई पे क्लिक करते ही देखिए अब ये डाउनलोड हो रहा है। आप यहाँ डाउनलोड ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे, अब पूरा का पूरा जो ड्राफ्ट रोल है यानी कि voter list है वो डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद आप वहाँ से अपना नाम देख सकते हैं कि आपका voter का जो नाम है वो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। देखिए, जितने भी उस विधानसभा क्षेत्र के यानी कंस्टिट्यूंसी के जितने भी वोटर्स हैं सबका नाम आ जाएगा और सबका नाम के अलावा और भी बहुत सारा डिटेल्स आ जाएगा। तो इस तरह से आप 2022 में इस नए तरीके से voter list डाउनलोड कर सकते हैं और कुछ यदि चेक करना चाहें अपने voter कार्ड से रिलेटेड तो चेक भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और यदि चैनल पे पहली बार आए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दे ताकि इस तरह के latest अपडेट है जो मैं अपने चैनल पे अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद।